Hello friends, welcome to SH Fashion World. आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ। चलिए इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए आपने रखनी है नाइन के मल्टीपल में फंदे, प्लस आपको इसमें फाइव एक्स्ट्रा फंदे रखने होंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए twenty three stitches cast on किए हैं। अब नौ से गुणा करके अट्ठारह और प्लस उसमें पाँच करके तेईस फंदे मैंने यहाँ पर डाले हैं। चलिए अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो पूरी देखिएगा तभी आपको डिजाइन अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए ये हमारी रो वन है, राइट साइड से सीधी तरफ से पहली रो, पहला फंदा सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ। अब तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री। अब धागा पीछे ले जाएंगे। अब यहाँ पर हम जाली डालेंगे। जाली डालने के लिए हम धागे को यूं घुमाएंगे, फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से यूं उतार देंगे। फिर चार फंदे सीधे, वन टू थ्री और ये फोर। अब देखिए ये जो शुरू का एक एज स्टिच छोड़ है इसको छोड़कर यहां से हम फिर से अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे। तो फिर से देख लीजिए क्या किया था, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, यहाँ पर पहले जाली डालेंगे, फिर आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे। ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार देंगे। फिर चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर। तो सारी रो देखिए आपको इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है, यही आपको रिपीट करते जाना है पूरी रो में। लास्ट में देखिए तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री, और लास्ट के फंदे को हम सीधा बना लेंगे। अब आ जाइए रो टू पर रॉन्ग साइड से। अब देखिए रॉन्ग साइड की जितनी भी रो आपने बनानी है, सारी जितनी भी रॉन्ग साइड की हमारी रो पड़ेगी वो हमारी सारी उल्टी ही पड़ेंगी। इस, इस डिजाइन की एक खास बात है, ये सिर्फ हम राइट साइड से ही डालेंगे, बाकी रॉन्ग साइड से सारी रो आपको इसी तरह से उल्टी बनानी है। तो रॉन्ग साइड की रो मैं आपको नहीं बताऊंगी, रॉन्ग साइड से सारी रो आपको उल्टी ही बनानी है। अब रो थ्री पर आ जाइए राइट साइड से, थर्ड रो सीधी तरफ से। पहला फंदा देखिए सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ। अब तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, ये हर बार हम उल्टे ही बनाएंगे तीन फंदे, ठीक है। ये तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने पहली रो में जाली डाली थी, तो ये फंदा इस बार हम पहले सीधा बना लेंगे। एक फंदा पहले यहाँ पर सीधा बनाएंगे, फिर यहाँ पर जाली डालेंगे, फिर आगे वाला फंदा देखिए एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे वाले फंदे को सीधा बना लेंगे। फिर ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार देंगे। फिर तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। अब देखिए एक फंदा छोड़कर यहाँ से फिर से हम अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे। यही हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। तो फिर से देख लीजिए क्या किया था, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री, धागा पीछे ले गए। अब एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर यहाँ पर धागे को घुमाएंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे वाला फंदा सीधा बना लेंगे। अब ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार देंगे। फिर तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। तो सारी रो देखिए आपको इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट में तीन फंदों को आपको उल्टा बना लेना है और लास्ट के फंदे को हम सीधा बना लेंगे। रो फोर रॉन्ग साइड से उल्टी। अब आ जाइए रो फाइव पर राइट साइड से पांचवी रो सीधी तरफ से। तो फिर से वैसे ही देखिए पहला फंदा सीधा उतारा, फिर तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे ले जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए पहले हम दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन और ये टू, दो फंदे सीधे बना लिए। फिर धागे को घुमाएंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और आगे वाले फंदे को सीधा बना लेंगे। फिर ये जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार देंगे। फिर दो फंदे सीधे, वन और ये टू। तो आप देखिए एक ऐसे छोड़कर यहाँ से फिर से हम अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे। फिर से देख लीजिए तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे ले गए, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू। फिर यहाँ पर जाली डालेंगे, जाली डालने के लिए हम धागे को घुमाएंगे। फिर उसके बाद देखिए एक आगे वाला फंदा स्लिप करेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार लेंगे। फिर दो फंदे सीधे। तो सारी रो आपको इसी तरह से कंप्लीट करनी है और लास्ट में तीन फंदे आपको उल्टे बनाने हैं, लास्ट के फंदे को सीधा बना लेना है। रो सिक्स रॉन्ग साइड से उल्टे। अब रो सेवन पर आ जाइए राइट साइड से। तो पहला फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, टू और ये थ्री। अब धागा पीछे ले गए। अब पहले हम यहाँ पर तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे बनाए। अब यहाँ पर धागे को घुमाएंगे, जाली डालेंगे, अब एक फंदा स्लिप करेंगे और आगे वाले फंदे को सीधा बना लेंगे। फिर इस फंदे को हम ऊपर में से उतार देंगे जो फंदा हमने स्लिप किया था। फिर एक फंदा सीधा। तो अब एक ऐसे छोड़कर यहाँ से फिर से आपको रिपीट स्टार्ट करना है अपना, यही आपको पूरी रो में रिपीट करते जाना है। फिर से देख लीजिए तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, टू थ्री, धागा पीछे ले गए। अब तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री। फिर यहाँ पर जाली डालेंगे। जाली डालने के लिए धागे को घुमाया, एक फंदा स्लिप किया और आगे वाला फंदा सीधा बना लिया। अब स्लिप किए हुए फंदे को इस बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार देंगे, फिर एक फंदा सीधा। तो सारी रो आपको देखिए इसी तरह से ही कंप्लीट करनी है। लास्ट के तीन फंदे आपको उल्टे बनाने हैं और लास्ट का फंदा सीधा बना लेना है। रॉन्ग साइड से रो उल्टी। अब आ जाइए रो नाइन पर, राइट साइड से नौवीं रो सीधी तरफ से। तो इसमें पहला फंदा देखिए सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे ले जाएंगे। अब पहले हम यहाँ पर चार फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री और ये फोर। जाली देखिए हर बार हमारी जो फंदा हम स्लिप कर रहे हैं, दो का एक कर रहे हैं, मतलब स्लिप कर रहे हैं, फिर सीधा बुन रहे हैं, फिर दो का एक, फिर स्लिप किए हुए फंदे को उसके ऊपर से उतार रहे हैं। तो वहां पर ही हमारी उसके आसपास ही हमारी जाली डलेगी। देखिए तो यहाँ पर देखिए धागे को घुमाया, एक फंदा स्लिप किया, आगे वाले फंदे को सीधा बना लिया। अब जो स्लिप किया हुआ फंदा है इसको हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ये जो शुरू का एक स्टिच है इसको छोड़कर यहाँ से हम अपना फिर से रिपीट स्टार्ट करेंगे। यही हम पूरी रो में रिपीट करते जाएंगे। तो फिर से देख लीजिए एक बार, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे, फिर चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर। फिर देखिए यहाँ पर जाली डालेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और आगे वाला फंदा सीधा बना लेंगे। फिर स्लिप किए हुए फंदे को हम बुने हुए फंदे के ऊपर में से उतार लेंगे। तो सारी रो देखिए आपको इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट में देखिए ये तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे और लास्ट के फंदे को सीधा बना लेंगे और रो टेन रॉन्ग साइड से उल्टी। अब रो इलेवन पर आ जाइए राइट साइड से। यहाँ पर हमारा डिजाइन भी आधा हुआ है। तो अब देखिए, अब ध्यान से देखिएगा, पहला फंदा सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री। अब धागा पीछे ले जाएंगे। अब यहाँ पर देखिए पहले हम चार फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री फोर, चार फंदे सीधे बना लिए। अब यहाँ पर देखिए एक ये फंदा और एक ये वाला फंदा, इन दोनों का हमने दो का एक करना है, लेकिन इस बार हम इनको आगे की तरफ से इस तरह से दो का एक करेंगे। फिर दो का एक किया, दो का एक किया है तो यहाँ पर हमें फंदा भी बढ़ाना है। तो फंदा बढ़ाने के लिए हम जाली डालेंगे यूं, ये देखिए इस तरह से हम जाली डालेंगे। फिर ये जो एक स्टिच है इसको छोड़कर यहाँ से हमने फिर से अपना रिपीट स्टार्ट करना है। तो फिर से देख लीजिए, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, फिर चार सीधे, वन टू थ्री फोर, फिर दो का एक करना है आगे की तरफ से, देखिए इस तरह से। फिर यहाँ पर हम जाली डालेंगे। जाली डालने के लिए इस तरह से किया, फिर धागे को यूं घुमाएंगे। तो सारी रो आपको देखिए इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट में तीन फंदे आपको उल्टे बनाने हैं और लास्ट का फंदा सीधा बना लेना है। और रो ट्वेल्व आपको रॉन्ग साइड से उल्टी। अब आ जाइए रो थर्टीन पर, राइट साइड से तेरहवीं रो सीधी तरफ से। तो देखिए इसमें पहला फंदा सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ, फिर तीन फंदे उल्टे, थ्री, धागा पीछे। अब तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री, तीन फंदे सीधे बनाए। अब आगे वाले दो फंदे देखिए, एक ये वाला और एक ये वाला, इन दोनों का हमने एक फंदा बनाना है। ये दो का एक कर लिया। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर जो जाली डाली थी उससे एक फंदा बड़ा है तो उसको भी सीधा बनाएंगे, सीधा बनाएंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पर देखिए धागे को यूं घुमाएंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे। तो ये एक ऐसे छोड़कर यहाँ से फिर से हम अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे। फिर से देख लीजिए यहाँ पर हमने जाली डाल दी, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, वन टू थ्री। अब धागा पीछे ले गए, तीन सीधे, वन टू थ्री। फिर देखिए आगे वाले दो फंदों का हमने एक फंदा बनाना है, दो का एक कर लिया, फिर एक फंदा सीधा, ये देखिए इस तरह से। फिर यहाँ पर धागे को आगे लाया और यहाँ पर जाली डाल दी। तो इसी तरह से आपने ये पूरी रो कंप्लीट करनी है। लास्ट में तीन फंदे आपको उल्टे बनाने हैं और लास्ट का फंदा सीधा बना लेना है और रो फोर्टीन रॉन्ग साइड से उल्टी। अब आ जाइए रो फिफ्टीन पर, राइट साइड से पंद्रहवीं रो सीधी तरफ से, पहला फंदा सीधा, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, फिर धागा पीछे, अब दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू। फिर आगे वाले देखिए यहाँ पर दो का एक किया है, हर बार हमने ये फंदा जो दो का एक किया है ये वाला और उसके साथ आगे वाला, इन दोनों का हमने एक फंदा बनाना है। दो का एक बनाया, फिर यहाँ पर दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, धागा अपनी तरफ, इसको यूं घुमाएंगे, जाली यहाँ पर डालेंगे। तो एक ऐसे छोड़कर यहाँ से फिर से हम अपना रिपीट स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, फिर दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, फिर दो का एक करेंगे आगे वाले, देखिए दो का एक कर लिया, फिर धागा पीछे ही रहेगा, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, फिर धागा आगे लाएंगे और इसको यूं घुमाएंगे, फिर तीन फंदे उल्टे। सारी रो आपको देखिए इसी तरह से कंप्लीट करनी है। लास्ट के फंदे को आपको सीधा बना लेना है और रॉन्ग साइड से रो उल्टी। अब आ जाइए रो सेवनटीन पर, राइट साइड से पहला फंदा सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे। अब एक फंदा सीधा बनाएंगे, आगे वाले दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर धागे को आगे लाएंगे और इसको यूं घुमाएंगे। तो अब देखिए शुरू का एक एच स्टिच छोड़कर यहाँ से फिर से हमें रिपीट स्टार्ट करना है अपना। तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, आगे वाले दो फंदों का एक फंदा करेंगे इस तरह से आगे की तरफ से, फिर तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, फिर धागे को लाएंगे आगे और इसको यूं घुमाएंगे। तो सारी रो आपको इसी तरह से कंप्लीट करनी है। ये तीन फंदे आपको उल्टे बनाने हैं और लास्ट के फंदे को आपको सीधा बना लेना है और रो एटीन रॉन्ग साइड से। अब आ जाइए रो नाइनटीन पर राइट साइड से नौवीं रो सीधी तरफ से पहला फंदा सीधा उतारा, धागा अपनी तरफ। अब तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे बना लिए, धागा पीछे ले गए। अब आगे वाले दो फंदों का हमने एक फंदा बना देना है। देखिए दो फंदों का एक फंदा बनाया, फिर देखिए चार फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, फिर धागे को अपनी तरफ लाएंगे और इसको यूं घुमाएंगे। तो अब देखिए एक एज स्टिच छोड़कर यहाँ से हमें फिर से अपना रिपीट स्टार्ट करना है। तो फिर से देख लीजिए तीन फंदे उल्टे, टू थ्री, फिर आगे वाले दो फंदों का एक फंदा बनाना है हमने। देखिए दो का एक बनाया, फिर चार फंदे सीधे, टू थ्री फोर, फिर धागे को आगे लाया और उसको यूं घुमाया। सारी रो आपको इसी तरह से कंप्लीट करनी है। ये तीन फंदे आपको उल्टे बना लेने हैं और लास्ट के फंदे को आपको सीधा बना लेना है। तो अब देखिए रो ट्वेंटी भी मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। रो ट्वेंटी तक बनाने के बाद देखिए हमारा डिजाइन ये कुछ इस तरह से दिखेगा और हमारा डिजाइन भी यहाँ पर ओवर हो जाता है। अब यही बीस रो हमने बनाते जाना है। अब यही बीस रो देखिए बनाते जाएंगे। यहाँ पर आपको हल्का सा डिजाइन दिख रहा होगा। तो देखिए जैसे जैसे हम इस डिजाइन को बनाते जाएंगे डिजाइन हमारा कुछ इस तरह से बनता जाएगा। बहुत ही प्रिटी बनता है ये। आप cardigan पर बनाइए, अपने cardigan पर बनाइए या जो भी आप इससे बनाना चाहते हो। देखिए राइट साइड से ये कुछ इस तरह से दिखता है और रॉन्ग साइड से देखिए ये कुछ इस तरह से दिखता है। सो, कैसा लगा प्लीज एक कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं।